यूके की राजनीति में चमका ये भारतीय चेहरा। बिहार में जन्मे कनिष्क नारायण ब्रिटेन में बने सांसद। सिविल सर्विस छोड़कर लड़ा था चुनाव, बना दिया नया इतिहास। अपने ही देश में हुई थी शुरुआती पढ़ाई, 12 साल की उम्र में चले गए थे ब्रिटेन। मुजफ्फरपुर के रहने वाले कनिष्क नारायण वेल्स यूके से लेबर पार्टी के उम्मीदवार के रूप में जीत दर्ज कर सांसद बने। 33 वर्षीय कनिष्क सिविल सर्विस में थे। चुनाव की घोषणा के बाद नौकरी से इस्तीफा देकर वे मैदान में उतरे। करीब दो महीने पहले वे एक पारिवारिक पूजा में शामिल होने के लिए माता-पिता के साथ भारत आए थे, लेकिन चुनावी व्यस्तता के कारण दिल्ली से ही वापस लौट गए। माता-पिता और भाई समेत अन्य परिजन मुजफ्फरपुर आए थे। शुक्रवार को कनिष्क के सांसद बनने की सूचना मिलने पर शहर के दामोचक स्थित सौंधो अपार्टमेंट में जश्न का माहौल शुरू हो गया। 12 साल की उम्र में ब्रिटेन पहुंचने वाले कनिष्क वेल्स के पहले अल्पसंख्यक सांसद बने हैं। मुजफ्फरपुर में उन्होंने तीसरी कक्षा तक पढ़ाई की। पिता संतोष कुमार और मां Chetna Sinha SKJ law college से पढ़ाई पूरी करने के बाद दिल्ली चले गए, जिसके बाद आगे की पढ़ाई कनिष्क की वहीं हुई। जब वे 12 साल के हुए तब माता-पिता ब्रिटेन चले गए और परिवार वहीं जाकर बस गया और आगे की पढ़ाई उनकी ब्रिटेन में ही संपन्न हुई। मूल रूप से वैशाली के गरौल स्थित सौंधो में रहने वाले स्वर्गीय कृष्ण कुमार और वीणा देवी बहुत साल पहले मुजफ्फरपुर के दामोचक में बस गए थे। स्वर्गीय कृष्ण कुमार मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के चेयरमैन और एसकेजे लॉ कॉलेज के फाउंडर थे। उनके तीन बेटों में से सबसे छोटे बेटे संतोष कुमार के पुत्र कनिष्क नारायण यूके में सांसद चुने गए हैं। कनिष्क में बचपन में शायद ही सोचा होगा कि उनकी सफर मुजफ्फरपुर के प्रभात तारा स्कूल से ऑक्सफोर्ड और सेंटफोर्ड जैसे विश्वविद्यालयों तक पहुंच जाएगा। उन्होंने ऑक्सफोर्ड और सेंटफोर्ड जैसे विश्वविद्यालयों से दर्शन शास्त्र, राजनीति, अर्थव्यवस्था और व्यवसाय प्रशासन में मास्टर डिग्री हासिल की है। कनिष्क ने सार्वजनिक सेवा को छोड़कर राजनीति में आने का फैसला किया था। इससे पहले वह यूरोप और अमेरिका के कई बड़े संस्थानों में भी काम कर चुके हैं। कनिष्क नारायण के रिश्ते के तार भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से भी जुड़े हुए हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कनिष्क नारायण की दादी के दादाजी थे। हालांकि कनिष्क नारायण की बहन ने बताया कि वो कभी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से नहीं मिले थे, लेकिन इतिहास के तार अगर जोड़े जाए तो दोनों का रिश्ता जुड़ा हुआ है। बाकी इस खबर को लेकर आप क्या कुछ भी कहेंगे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और देखते रहें Sach Talks news.